अभी तक आप लोग भज्जी को यानी कि हरभजन सिंह को क्रिकेट के क्षेत्र में देखते होंगे। कुछ ही समय पहले आपने देखा होगा इन्होंने क्रिकेट से संन्यास लिया हुआ था। अब आप लोग इन्हें राजनीति के क्षेत्र में भी देखेंगे। आप सभी जानते हैं कि अभी हाल ही में पंजाब में विधानसभा चुनाव हुए थे और आम आदमी पार्टी को अच्छा खासा बहुमत मिला हुआ है। ऐसा माना जा रहा है कि अब यहां से हरभजन सिंह को राज्यसभा में भेजा जाएगा, राज्यसभा सदस्य बनेंगे। और आप सभी जानते हैं कि राज्यसभा सदस्य बनने के लिए आपकी उम्र 30 साल होनी चाहिए। और आपको देखिए राज्यसभा सदस्यों का चुनाव एमएलए के द्वारा होता है, जो आपके विधायक होते हैं ना, इनके द्वारा होता है। और आप सभी जानते हैं कि आम आदमी पार्टी के पास अच्छी खासी संख्या में विधायक हैं, तो वो इन्हें राज्यसभा भेज रही है। आज एक सामान्य जानकारी हम लोग हरभजन सिंह के बारे में जान लेते हैं। अब आप देखिए राजनीति में किस तरह से प्रदर्शन करते हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और क्रिकेट में आप सभी ने देखा ही है कि किस तरह से इन्होंने प्रदर्शन किया हुआ है। देखिए पंजाब आपको दिखाई दे रहा होगा, चंडीगढ़ इसकी राजधानी है। और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसकी पाकिस्तान से लगती है। इससे लगे हुए राज्यों की बात करें तो राजस्थान हो गया, हरियाणा हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, जम्मू कश्मीर से भी इसकी सीमा लगती है। और यहीं से इनका संबंध है हरभजन सिंह का। अगर इनके पूरे नाम की बात करें तो हरभजन सिंह प्लाहा इनका पूरा नाम है। किनका? हरभजन सिंह का। और उपनाम देखें तो भज्जी और टर्बनेटर इनका उपनाम है। उपनाम कहने का मतलब है कि आपने देखा होगा कि आपका एक घर में रियल नाम रखा जाता है और फिर आपके घरवाले या पड़ोसी किसी और नाम से आपको पुकारने लगते हैं और उसी नाम से आप लोग फेमस हो जाते हैं। लेकिन आपके काम होते होंगे वहां आप देखते होंगे कि आपका रियल नाम लिखा जाता है। आप सभी जानते हैं कि ये भारतीय क्रिकेटर हैं, गेंदबाज हैं खासकर। अगर हम लोग हरभजन सिंह के जन्म की बात करें कि किस सन में इनका जन्म हुआ था, 3 जुलाई 1980 में इनका जन्म हुआ था। अब आप कहेंगे कि कहाँ जन्म हुआ था, तो जलंधर पंजाब भारत में इनका जन्म हुआ था, जन्म स्थान है। और इनके स्कूल की बात करें तो आप देखेंगे जय हिंद मॉडल स्कूल, सरकारी मॉडल वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय दुआबा स्कूल जलंधर में पार्वती जैन हाई स्कूल से ये अपनी शुरुआती शिक्षा लेते हैं। और आपको बता दूं कि ये 12वीं पास हैं, आप समझ रहे हैं। और आप सभी जानते हैं कि अगर आपका मन किसी और क्षेत्र में होता है और पढ़ाई में नहीं होता है तो आप उस क्षेत्र को चुन लेते हैं, तो इन्होंने भी वही किया। इनके पिता की बात करें हम लोग तो सरदार सरदेव सरदार सरदेव सिंह प्लाहा जो व्यवसायी थे, एक बिजनेसमैन थे। और माता की बात करें तो अवतार कौर जो एक गृहिणी थी, इनके घर में इनका जन्म होता है। ये भाई में अकेले हैं और बहनों में 5 बहनें हैं इनकी, आप लोग पिक्चर में देख भी रहे होंगे।
अगर हम लोग इनके कोच यानी कि संरक्षक की बात करें तो चरणजीत सिंह भुल्लर और दविंदर सिंह अरोड़ा इनके गुरु रहे हैं, कोच रहे हैं। और आप सभी जानते हैं कि ये सिख धर्म से आते हैं और क्रिकेट खेलना और संगीत सुनना इन्हें पसंद है। अगर पसंदीदा क्रिकेटर की बात करें तो सचिन तेंदुलकर साहब इनके पसंदीदा क्रिकेटर हैं। आपके भी कोई ना कोई क्रिकेटर पसंद पसंद करते होंगे आप लोग, किसी एक्टर को आप लोग पसंद करते होंगे। और पसंदीदा भोजन नांदो चिकन है इनका। और आप सभी जानते हैं कि विवाहित हैं, गीता बसरा अभिनेत्री हैं और इनसे इनकी शादी हुई है। आप सभी को स्क्रीन पर ये भी दिख रही होंगी। इनका विवाह हुआ था 29 अक्टूबर 2015 में। क्रिकेट में जो इनके स्कोर रहे हैं, जो रिकॉर्ड रहे हैं, उन्हें देख लीजिए आप लोग। इनकी अंतर्राष्ट्रीय शुरुआत की बात करें एक दिवसीय वनडे की, तो 17 अप्रैल उन्नीस को न्यूजीलैंड के खिलाफ शारजाह में इन्होंने पहला अपना वनडे खेला था एक दिवसीय। टेस्ट की बात करें तो 25 मार्च उन्नीस को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बेंगलुरु में इन्होंने अपना पहला टेस्ट मैच खेला था। टी ट्वेंटी की बात करें तो 1 दिसंबर 2006 को दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ जोहान्सबर्ग में इन्होंने अपना पहला टी ट्वेंटी खेला था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगर इनके मुख्य रिकॉर्ड देखना है आप लोगों को तो ये देख लीजिए, ऑफ स्पिनर होने के नाते उनके पास तीसरे सबसे ज्यादा विकेट सबसे ज्यादा विकेट हैं और ऑफ स्पिनर के रूप में भारत में सबसे अधिक विकेट इन्हीं के नाम है। किनके? हरभजन सिंह के। ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज रि, रिकी पोंटिंग को टेस्ट क्रिकेट में 10 बार आउट करने का रिकॉर्ड भी हरभजन सिंह के नाम है। उन्होंने उन्होंने भारतीय सरजमी पर 5 मैन ऑफ द मैच और एक मैन ऑफ द सीरीज का खिताब भी जीता है। और आप देखेंगे कि इन्हें 2003 में अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। 2009 में आप देखेंगे पद्मश्री पुरस्कार भी दिया गया। जब आप अच्छा काम करेंगे तो आप सभी जानते हैं कि आपको पुरस्कार मिलना स्वाभाविक सी बात हो जाती है। कैरियर टर्निंग पॉइंट की बात करें तो 2001 में अनिल कुंबले की चोट के बाद सौरव गांगुली ने बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी टीम में हरभजन सिंह को शामिल किया था। अब हम लोग देखेंगे राज्यसभा में किस तरह से ये अपनी बात रखते हैं और खेल के क्षेत्र में खासकर आप देखेंगे कि ये क्या कर सकते हैं। ये तो हम लोग हर समय देखेंगे। जब ये राज्यसभा में पहुंच जाएंगे तो आप लोग राज्यसभा में देखते रहेंगे इन्हें। चलिए खैर, इनकी कहानी यही है। एक सामान्य जानकारी मुझे लगा बता देनी चाहिए।